दोस्तों, इस वीडियो में आज मैं आपको बताने वाला हूं कि कैसे आप घर बैठे इंटरनेट की मदद से टेक्नोलॉजी के इस्तेमाल करके पैसे कैसे कमा सकते हैं। सो 2023 की ये वीडियो है, मैं यहां सिर्फ उन्हीं चीजों की बात करूंगा जो काम कर दी हैं एक्चुअली, या तो मैंने उनसे पैसे बनाए हैं या मैं ऐसे लोगों को जानता हूं जो उस चीज से थोड़े से पैसे, पॉकेट मनी या जो भी आपको जरूरत है पैसे की, उसे आप कंप्लीट कर रहे हैं। तो आइए देखते हैं कौन सी है वो चीजें। सबसे पहली चीज है कि आप टीनेजर्स और स्टूडेंट्स के कुछ स्टडी कोर्सेज के ऊपर कंटेंट बनाओ। देखो, स्कूल में जो किताबें पढ़ाई जाती हैं वो हर साल वही होते हैं, बस बच्चे बदल जाते हैं। ऐसा होता है ना कि यार टीचर्स के लिए क्या नया होता है, टीचर्स के लिए तो सिर्फ बच्चे ही नए होते हैं। जो कोर्सेज होते हैं, जो, जो भी सिलेबस होता है वो हर साल लगभग सेम ही होता है नॉर्मली। तो अगर कोई इंसान इन सिलेबस की वीडियोस बनाकर यूट्यूब पर डाल दे, एक एक लेसन को समझाकर किसी भी कोर्स का, जैसे क्लास 12 का, 11 का, 9 का, 10 का, या अगर सारे ही कर सकता है क्लासेस का तो सारा, अगर वो उसे डाल दे तो वो हर साल व्यूज बटोरेगा। हर साल लोग बोर्ड्स की तैयारी करते हैं, हर साल लोग यूपीएससी की तैयारी करते हैं, तो वो कंटेंट की डिमांड कभी भी खत्म नहीं होने वाली। और हर साल वो कंटेंट पीक पकड़ेगा जब लोग एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं फाइनल की। सो अगर ऐसा कंटेंट बनाते हो तो यूट्यूब पे आपको एक रेगुलर इनकम का जरिया मिल सकता है सिर्फ एक बार कंटेंट बनाकर, क्योंकि ये कंटेंट सेम रहने वाला है। सो ये पहला तरीका है कि आप यूट्यूब से कुछ एक बार मेहनत कर कर बहुत सालों तक इनकम क्रिएट कर सकते हैं। तो ये एक पहला आइडिया है जिसे मैं बहुत सारे लोगों को जानता हूं जो ऐसा करके यूट्यूब पर एक्चुअली पैसा कमा रहे हैं। कितना पैसा, ये डिपेंड करता है कि आपको कितने व्यूज मिलते हैं। मे बी महीने के पचास हजार, मे बी दो लाख, ये अमाउंट कुछ भी हो सकता है। अगली ट्रिक है माइक्रो निश वेबसाइट। देखो, पहले जमाना था आप इंटरनेट पर कोई भी वेबसाइट बनाओ और पैसा बनाना बहुत आसान था, क्योंकि इंटरनेट पर इतनी वेबसाइट नहीं थी। ये मैं आज से दस पंद्रह साल पुरानी बात बता रहा हूं। फिर उसके बाद क्या हुआ कि इंटरनेट पर इंफॉर्मेशन का भंडार आ गया, क्योंकि बहुत सारे लोग आ गए, हर चीज मिल जाती है। तो आप ऐसी कौन सी चीज बनाओ जो नहीं है, तो निश वेबसाइट का चलन आया, यानी कि एक छोटे टॉपिक के ऊपर आप पांच छह पेज की वेबसाइट बनाओ जिसमें सिर्फ उस पर्टिकुलर टॉपिक के बारे में ही कुछ कंटेंट हो। ऐसी वेबसाइट्स को बनाना बहुत आसान होता है, लेकिन इसमें मेन चैलेंज ये होता है कि ऐसी चीज के ऊपर वेबसाइट बनाना जिसके ऊपर ज्यादा इंफॉर्मेशन नहीं है या जिसके ऊपर रैंक करना आसान है, और यह तभी हो सकता है जब उससे रिलेटेड कोई कंटेंट इंटरनेट पर ना हो। अब वो जमाना भी जा चुका है, हर छोटी-छोटी चीजों पर भी सब कुछ इंटरनेट पे मिलता है, लेकिन अभी भी एक रूम बाकी है और वो है माइक्रो निश वेबसाइट। मतलब उस छोटे टॉपिक का भी छोटा टॉपिक, एक बहुत पर्टिकुलर बारीक पिन पॉइंट वाला टॉपिक। अगर इसके ऊपर आप वेबसाइट बनाते हैं पांच छह सात पेजेस की, तो आपका सक्सेस रेट बहुत हाई हो सकता है। अगर आप ऐसा करते हैं तो भी रीअकरिंग इनकम आप इंटरनेट से जनरेट कर सकते हैं, एफिलिएट मार्केटिंग के लिंक्स डालकर या एडसेंस का अपने अकाउंट को उसको लगाकर भी आप इनकम जनरेट कर सकते हैं। तो 2023 में ये दूसरा तरीका है अगर आप कुछ पैसे इंटरनेट से कमाना चाहते हैं। और वेबसाइट्स कैसे बनानी है, इसके सारे ट्यूटोरियल, ब्लॉग कैसे बनाने हैं मेरे मेरे चैनल पर भी मिल जाएंगे, या गूगल पर आप लिखोगे या यूट्यूब पर लिखोगे तो आपको कंप्लीट फ्री में लोग बताएंगे कि एक ब्लॉग को बिना पैसे दिए, यहां पर इन्वेस्टमेंट बिल्कुल है ही नहीं। आप ब्लॉग स्पॉट इस्तेमाल करो, ब्लॉगर इस्तेमाल करो गूगल का, अपना ब्लॉग बनाओ, बहुत आसान है, फ्री है, बस इंटरनेट कनेक्शन चाहिए, एक लैपटॉप या मोबाइल चाहिए और आपका कुछ वक्त चाहिए, ये आप कर सकते हैं, ट्रस्ट मी। प्लीज आप ई कॉमर्स में जा सकते हैं। इंटरनेट पर ऐसी बहुत सारी जगह हैं जहां पर आपको चीजें सस्ती मिलती हैं, वो चाहे लेडीज झुमका हो सकते हैं, दुपट्टा हो सकता है, माइक का वो होता है, फोम होती है वो हो सकता है, कोई केबल हो सकता है, टाइप सी केबल हो सकता है, कैमरा लेंसेज हो सकते हैं, कुछ भी जो इंटरनेट पर सस्ता मिल रहा है, बल्क में मिल रहा है। ऐसे बहुत सारे होलसेल वाले दिल्ली में हैं जो चाइना से माल इंपोर्ट करते हैं। ये खिलौने बहुत सस्ते मिलते हैं, इन्हें आप अपनी वेबसाइट बनाकर महंगे में पर यूनिट के हिसाब से बेच सकते हो। मतलब 2023 में ई कॉमर्स वेबसाइट्स बनाना बहुत आसान है, कोई बच्चा भी ई कॉमर्स पे चीजें बेच सकता है। तो अगर आप करना चाहते हैं तो ये कर सकते हैं, बहुत प्रॉफिट है। ये आपके एक बड़े बिजनेस की शुरुआत भी हो सकती है, क्योंकि अगर आप पहले किसी दूसरे की चीज को बेच रहे हैं तो आपको बेचने का एक्सपीरियंस आएगा, बाद में आप खुद भी मैन्युफैक्चरिंग कर सकते हैं, और अगर भगवान ने चाहा तो अपनी बड़ी कंपनी भी शुरू कर सकते हैं। तो चाहे ये पॉकेट मनी के लिए हो या एक नेक्स्ट बिजनेस टाइकून बनने के लिए हो, इंटरनेट पर आपको चीजें बेचनी चाहिए। कुछ सस्ते में मिल रहा है उसको महंगे में बेचिए, प्रॉफिट कमाइए, और यही तो बिजनेस है। और 2023 में ऐसे बहुत सारे लोगों को मैं जानता हूं जो घर बैठे ऐसी चीजें कर रहे हैं और बहुत पैसे कमा रहे हैं। तो इंटरनेट का ऐसे भी इस्तेमाल पैसे बनाने के लिए किया जा सकता है। और अगली चीज जिसकी डिमांड बहुत धीरे-धीरे बढ़ रही है लेकिन कॉन्स्टेंटली बढ़ रही है, ऐसे लोगों की जो एक्चुअली कंटेंट राइट कर सके। कंटेंट क्रिएटर्स की बाढ़ आ चुकी है यूट्यूब पर, हर एक इंसान यूट्यूबर है, लेकिन एक परफेक्ट यूट्यूबर को एक नए यूट्यूबर से और पुराने यूट्यूबर से अलग करता है उसका कंटेंट। जो पुराने लोग हैं वो बहुत कंटेंट बनाना जानते हैं और उनको ये भी पता है कि कंटेंट जनरेट कहां से करना है। जो नए लोग होते हैं वो इस आर्ट में माहिर नहीं होते और वो कभी-कभी आउट ऑफ आइडियाज हो जाते हैं। सो अगर आप कंटेंट क्रिएटर्स को आइडियाज दे सकें या उनके कंटेंट की स्क्रिप्ट लिख सकें तो भी आप बहुत पैसे कमा सकते हो। ऐसे बहुत सारे यूट्यूबर हैं जिनको वीडियो बनाना तो आता है, बोलना भी आता है, लेकिन उनको ये नहीं पता कि वीडियो बनाना किसके ऊपर है। सो अगर आप ऐसे आइडियाज दे सको, कंटेंट क्रिएटर्स को पिच कर सको, तो आप एक वीडियो के टॉपिक को या स्क्रिप्ट को पैसों में बेच सकते हैं। इसके लिए इन्वेस्टमेंट कुछ भी चाहिए ही नहीं, बस आपको दिमाग चाहिए आपका और थोड़ी सी मार्केट की रिसर्च चाहिए किसी पर इसी पर्टिकुलर निश पे, और आप कंटेंट लिख सकते हैं, एज अ राइटर काम कर सकते हैं फॉर इन्फ्लुएंसर्स, और आप बहुत सारा पैसा कमा सकते हैं। आप सबटाइटल सर्विस भी दे सकते हैं। कंटेंट क्रिएटर को आप ये बोल के कर सकते हैं कि भाई आप हिंदी में वीडियो बनाते हो, मैं आपकी वीडियोस के लिए सबटाइटल्स लिख सकता हूं, जिससे आपकी वीडियो दुनिया में हर कोई देख पाएगा, क्योंकि इंग्लिश एक ऐसी लैंग्वेज है जिसे पूरी दुनिया में समझा जाता है, बोला भी जाता है।
लेकिन हिंदी वो लैंग्वेज नहीं है जिसे पूरी दुनिया में समझा और बोला जाता है। तो ऐसे लोग जो हिंदी में वीडियोस बनाते हैं वो सिर्फ भारत, पाकिस्तान, बांग्लादेश और आसपास की दो तीन कंट्रीज में उनको देखा जाता है। बाकी सारे लोगों के लिए वो सिर्फ एक इंसान है और कुछ बोल रहा है, क्या बोल रहा है उन्हें पता नहीं है, लेकिन सबटाइटल्स ऐड हो जाएं तो उस वीडियो को शायद कोरिया में बैठा इंसान या अमेरिका में बैठा इंसान या ब्रिटेन में बैठा इंसान भी देख सकता है। सो एक ये पॉसिबिलिटी क्रिएट करती है उस क्रिएटर के लिए। तो ऐसी चीजें अगर आप पिच करोगे तो मुझे नहीं लगता कि कोई भी ऐसा कंटेंट क्रिएटर होगा जो आपको कुछ हजार रुपए देने से मना कर देगा। और ऐसे आप घर बैठ के अपनी पॉकेट मनी कमा सकते हो या जो भी आप कमाना चाहते हो जिस भी स्केल पर वो आप कर सकते हो। अगली चीज है जो थोड़ी सी फनी लगेगी बहुत सारे लोगों को, पर ट्रस्ट मी ये बहुत अच्छा बिजनेस है। आप पावर बैंक बनाकर भेज सकते हो। तो सागर भाई हमें इलेक्ट्रॉनिक्स का शौक नहीं है। देखो ये उन लोगों के लिए जो थोड़े से टेक सैवी हैं, हार्डवेयर की जिन्हें नॉलेज है, जिन्हें सोल्डरिंग करनी आती है। पावर बैंक घर में बनाना बहुत आसान है। इसके मॉड्यूल्स आते हैं। पावर बैंक की कितनी प्लेट आती है, कितना मशीन सी आती है, जिसमें एक लिथियम आयन बैटरी को कनेक्ट करना होता है सोल्डर करके, और इसकी एक केसिंग तैयार करनी होती है और आपका पावर बैंक तैयार है। बेसिकली इसमें तीन कंपोनेंट होते हैं, केसिंग, बैटरी और मॉड्यूल। अगर आपको नॉलेज है थोड़ी बहुत इलेक्ट्रॉनिक्स की, अगर आप थोड़े मिस्त्री आदमी हो मेरी तरह, तो आप एक पावर बैंक घर में बना सकते हैं। इसको बनाने में आपको लगभग डेढ़ सौ से दो सौ रुपए खर्चा आएगा अगर आप होलसेल में सामान खरीदते हैं, और इस पावर बैंक को आप आराम से 400, 500, 600 रुपए में मार्केट में निकाल सकते हैं। सो ये भी एक बहुत बड़ा बिजनेस हो सकता है। लेकिन हाँ, अच्छे प्रोडक्ट ही इस्तेमाल करना, ऐसा ना हो कि आप छोटी मोबाइल की बैटरी और मिट्टी लगा के पावर बैंक बेचो, जो बस स्टैंड पे जो स्कैम होते हैं, मैं ये नहीं बोल रहा हूँ। बट हाँ, पावर बैंक का बिजनेस किया जा सकता है ऑनलाइन और ये बहुत पैसे कमाए जा सकते हैं इससे। मैं ऐसे बहुत सारे लोगों को जानता हूँ जो ऑलरेडी पैसे कमा रहे हैं, इसलिए मैंने सोचा ये आइडिया मैं आप लोगों के लिए भी इंट्रोड्यूस कर दूं। और अगला आइडिया बहुत ही अच्छा है, आप शॉर्ट वीडियोस बना सकते हैं। आपको मालूम होगा यूट्यूब अलाउ करता है अब कि आप शॉर्ट वीडियोस क्रिएट करके उससे भी पैसा कमा सकते हैं। सो Shorts बनाने किस पे मतलब अगर भाई ऐसा कोई चीज बताओ, देखो हम लोग न्यूज पे बताते हैं तो न्यूज आज वैलिड है, कल तो नहीं है। मैं अभी न्यूज दे रहा हूं तो वो दस दिन बाद थोड़ी वैलिड होगी, ये तो पुरानी न्यूज हो गई। हमें कोई ऐसे Shorts बनाने हैं जो हमेशा वैलिड रहे। इस दुनिया में ऐसी कौन सी नॉलेज है जो हमेशा वैलिड है? हमारे पुराण वाले, हमारे पुराण वेद ग्रंथ, अच्छी बातें, धार्मिक बातें, पॉजिटिव थॉट, मोटिवेशनल कोट्स, इन सब के Shorts बना सकते हो। चाणक्य नीति, ऐसी बहुत अच्छी अच्छी बातें हमारे इतिहास में, हमारे पुराणों में, हमारे ग्रंथों में है। क्यों ना हम लोगों को शेयर करें ये सारी चीजें, Shorts बनाएं और लोगों को श्लोक या ऐसी अच्छी बातें Shorts बना के अपलोड करते जाएं, क्योंकि ये चीज आज काम कर रही है और मुझे लगता है आज से 300 साल बाद भी काम करेगी। सो ये कभी भी आउटडेटेड नहीं होने वाली। सो दैट मींस आप एवरग्रीन कंटेंट बना रहे हैं जो आज भी वैलिड है, कल भी वैलिड है और आगे आने वाले कई सौ साल तक वैलिड रहेगा। ऐसे Shorts अगर चल जाते हैं तो आपको रेगुलर इनकम देते हैं, क्योंकि ये कभी आउट ऑफ फैशन नहीं होते। सो आप ऐसे Shorts क्रिएट कर सकते हो, एक बार में वीडियो बना सकते हो, बाद में उनको Shorts में कन्वर्ट कर सकते हो और अपने चैनल पर अपलोड कर सकते हो, और आप Shorts से अब यूट्यूब पर ऑफिशियली वीडियोस डालकर मतलब पैसा कमा सकते हो। सो ये भी एक आइडिया हो सकता है। यहां पर मैंने बहुत ही पावरफुल और सही में 1000% काम करने वाली आइडियाज आपके साथ शेयर किए जिससे आप ऑनलाइन पैसे कमा सकते हो।
सो आई होप आपको ये आइडियाज़ पसंद आए होंगे। अगर आपके दिमाग में और कोई भी आइडियाज़ हैं तो आप कमेंट सेक्शन में शेयर कर सकते हो, और लोगों को अच्छा लगेगा तो लाइक कर देंगे, तो वो ऑटोमेटिकली जो आइडिया है वो ऊपर चला जाएगा और लोगों को एडिशनल नॉलेज भी मिल पाएगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। साइबर सिक्योरिटी और एथिकल हैकिंग में आपको इंटरेस्ट है तो आप डिस्क्रिप्शन चेक कर सकते हैं। टू नाइनटी नाइन रुपीज़ के तीन एथिकल हैकिंग कोर्सेज हैं जो आसान भाषा में आपको एथिकल हैकिंग सिखा देंगे। मैं मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में। Thank you so much and goodbye.